जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है रुपेंद्र कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं Sharma coaching Classes. जैसे कि आपको पता है कि रिजल्ट आ चुका है ज्येष्ठ संपरीक्षक का, सहायक संपरीक्षक का। हम टॉप टेन बारे लिस्ट में बारे में बात करने के लिए इस वीडियो को शूट कर रहे हैं। ये बता दूं आप सभी बच्चों को, इसका रिजल्ट भी आ गया, आप वेबसाइट में व्यापम में जाकर चेक कर सकते हो। पर हम बात करने वाले टॉप टेन और देखेंगे कि सबसे ऊपर मेरिट कितना गया है, जो कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है एक सौ बावन पॉइंट फाइव वन, है ना। ये गया है सबसे ऊपर बिलासपुर में रहने वाले तरुण सिंह ठाकुर जी का गया है। जनरल कैटेगरी यहाँ पे दी गई है इनको। बहुत बढ़िया अच्छे से तैयारी करके इन्होंने इस रैंक को हासिल किया है। एक सौ बावन नंबर लाया है दो सौ में और नंबर वन का रैंक लाया है। तो आप वही हो गया जो मैं बार बार बोलता हूँ, दो सौ का सत्तर परसेंट निकालेंगे एक सौ चालीस होता है, तो एक सौ पचास में इनका टॉप टेन बन गया है ना। उसके बाद जैसे आएंगे तो यहाँ पे है लोमेश सिंह राजपूत, सेकेंड रैंक हासिल किए हैं एक सौ इक्यावन। फिर देखिए एक सौ उनचास, फिर आप देखेंगे क्या है आपका एक सौ वन फोर्टी सेवन, फिर आप देखेंगे प्रशांत उपाध्याय का वन फोर्टी सिक्स। तो इसी प्रकार से टॉप टेन लिस्ट जारी किया गया स्टूडेंट। अब इससे आपको एक सीख लेना है कि आपको सत्तर परसेंट एग्जाम में अगर आप सही करके आते हैं तो आप टॉप टेन में आ सकते हो बच्चों। हम क्या करते हैं, टॉप टेन में नहीं आने, मतलब हम पूरा हंड्रेड परसेंट बनाने के चक्कर में नेगेटिव मार्किंग में चले जाते हैं, नेगेटिव क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ जाते हैं, जो कि हमको नहीं करना है। यहाँ आप देख लीजिए हर वो व्यक्ति जो नंबर लाया है, अगर मिनिमम नंबर की बात करें वन फोर्टी फाइव नंबर है मिनिमम नंबर, वन फोर्टी फाइव में इन ये टॉप टेन लिस्ट में शामिल हुए हैं। मतलब अगर आप दो सौ नंबर पकड़ के चलते हैं, सत्तर परसेंट करते वन फोर्टी आता, तब भी आप पास जरूर हो जाते हैं, है ना। तो अगर आप सत्तर परसेंट करके आएंगे तो हंड्रेड परसेंट आप पास हो जाएंगे। आपको लगता होगा करे ना करे, आप इन्हीं बच्चों की तैयारी, जो बच्चे लगे हैं, उन्नीस सौ अंठानवे का डेट ऑफ बर्थ बताओ, उन्नीस सौ अंठानवे का क्या कितना समय होता है, मतलब कितनी छोटी उम्र से बच्चे जॉब के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं अपने आप को, और आप इतना इतना कोशिश करने के बाद भी आपको जॉब नहीं मिल रहा। कहानी यही है स्टूडेंट, कहानी यही है। ये आप आपके सामने इन बच्चों को मतलब इनका सिलेक्शन हुआ है। ये सभी के सभी आम आदमी है, आम इंसान है जो तैयारी कर रहे हैं। बस आपको क्या करना है, आपको इनसे नॉलेज लेना है कि हाँ ये पढ़ाई कैसे किए, इनके द्वारा टॉप टेन में नाम कैसे आया, डेडिकेशन कितना था। सत्तर परसेंट करके आइए बच्चों, आप भी आ जाएंगे। तो होली से पहले ये रिजल्ट दे दिया गया है, तो सारे के सारे विद्यार्थी इसमें फोकस ज़रूर करें और अपना रिजल्ट ज़रूर चेक करें। रिजल्ट कहाँ मिलेगा, व्यापम में जाएंगे तो व्यापम में मैं चले जाता हूँ एक बार। चलिए व्यापम में चलते हैं। तो व्यापम का वेबसाइट आपको खुलता हुआ दिखेगा, दो मिनट रुक जाइए ना।
ये व्यापम आ गए। अब थोड़ा सा नीचे आइए, देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा रिजल्ट, ये है रिजल्ट। आप रिजल्ट में आइए, रिजल्ट में सबसे ऊपर दिखेगा ज्येष्ठ संपरीक्षक का रिजल्ट, क्लिक करिए। यहाँ पे उसके बारे में बताएगा, इसको मत पढ़ना। यहाँ पे बाजू में रिजल्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ज्येष्ठ संपरीक्षक डालेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपका रोल नंबर डालने वाला जगह आ जाएगा। यहाँ पे आप रोल नंबर डाल के अपना रिजल्ट सबमिट करके देख सकते हो। तो जल्दी से जल्दी जाओ और कमेंट करो कितने बच्चे पास हुए और कितने बच्चों की नौकरी लगी। इस वीडियो में इतना ही। ओके, धन्यवाद, थैंक यू. Top ten का लिस्ट आ चुका है, आप भी देख लिया आपका नंबर कितना आया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके, धन्यवाद, थैंक यू बच्चों।